हेलो एवरीवन, जैसा आप सभी जानते हैं अफ़गानिस्तान के ऊपर TALIBAN का एक तरह से पूरा कब्जा हो चुका है और अफ़गानिस्तान के जो प्रेसिडेंट हैं वो अफ़गानिस्तान छोड़ के जा चुके हैं। और यहाँ पे अब ये आ, बिल्कुल इमिनेंट ये माना जा रहा है कि अफ़गानिस्तान के ऊपर TALIBAN का ही रूल रहेगा आने वाले टाइम में। इस पूरी सिचुएशन से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो हैं क्रिएट हो रही हैं, चाहे यहाँ पे ह्यूमन राइट को लेके हम बात करें या फिर जिस तरह से रेडिकलिज्म यहाँ पे फैलने की संभावना है या टेरर ग्रुप्स यहाँ पे अपनी जड़ें जमा सकते हैं, ये सारे कंसर्न्स लगाए जा रहे हैं और इसी के साथ इंडिया के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हो गई है। इंडिया के लिए अफ़गानिस्तान हमेशा से बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, चाहे वो स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट की हम बात करें या फिर सिक्योरिटी की बात की जाए, पूरे साउथ एशिया में रीजनल स्टेबिलिटी की बात किया जाए तो Afghanistan has always been a very important country. और अभी जिस तरह से TALIBAN ने अफ़गानिस्तान को कैप्चर किया है, इंडिया के लिए बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन यहाँ पे हो गई है। और इसी के साथ जो पिछले 20 साल से इंडिया जो डेवलपमेंट असिस्टेंस यहाँ पे दे रहा है अफ़गानिस्तान को, वो भी यहाँ पे एंडेंजर होता हुआ दिख रहा है। अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखें तो अफ़गानिस्तान के अंदर अगर आप देखेंगे इससे पहले 2000 you have that to 9/11 attack जो थे, जिसके बाद में वहाँ पे यूएसए ने अपनी प्रेजेंस एस्टेब्लिश की थी, तो उससे पहले का जो पीरियड था वहाँ पे TALIBAN का रूल था लगभग 96 से अगर हम बात करें, so that was the period. और उस टाइम पे भी TALIBAN की तरफ से जिस तरह की एट्रोसिटीज़ की गई थी वो कॉज ऑफ कंसर्न था। And before that, even before that period, जो 79, 1979 से 89 का ये जो पीरियड था, यहाँ पे भी TALIBAN uh, या फिर आप कहिए uh, कि काफ़ी civil war like situation Afghanistan में थी और उसकी वजह से काफ़ी डैमेज वहाँ पे हुआ था। तो डेवलपमेंट के नाम पे कुछ नहीं था। अगर ये 79 से 89 का पीरियड देखें तो यहाँ पे क्या था, जो सोवियत मिलिट्री थी और अफ़गानिस्तान जो थे उनका जो कन्फ्लिक्ट था that was from the Mujahideens, जो वहाँ पे मुजाहिदीन थे। ये जो मुजाहिदीन थे इनको सपोर्ट था यूएस की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से। तो इन मुजाहिदीन्स के और सोवियत आर्मी की के बीच में यहाँ पे आपका कन्फ्लिक्ट था जो एंड होता है 1989 में। और इसी के साथ आपका यूएसएसआर का भी डिसइंटीग्रेशन हो जाता है और उसके बाद फिर TALIBAN का रूल आता है। TALIBAN का रूल एंड होता है 9/11 के बाद, यूएस की प्रेजेंस यहाँ पे रहती है। तो यूएस की प्रेजेंस आने से इंडिया को थोड़ा एक प्रोटेक्शन यहाँ पे मिलता है और इंडिया यहाँ पे इन्वेस्ट करना स्टार्ट करता है। अफ़गानिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट इंडिया की तरफ से स्टार्ट होते हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो इंडिया ने हर जगह पे इन्वेस्ट किया है, चाहे हम रोड्स की बात करें, dam, electricity transmission line, okay.
स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल हैं, हर जगह पे इंडिया का इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है। आज की तारीख में इंडिया की जो डेवलपमेंट असिस्टेंस है उसको लगभग थ्री बिलियन डॉलर के आसपास आप मीज़र कर सकते हैं। इंडिया का डेवलपमेंट असिस्टेंस और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है with the signing of agreement दो हज़ार ग्यारह का ये जो एग्रीमेंट है, इंडियन अफगानिस्तान स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है ये हमने साइन किया और यहाँ से इंडिया का जो कमिटमेंट है वो और स्ट्रॉन्ग हुआ कि हम यहाँ पे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर में, इंस्टीट्यूशंस में टेक्निकल असिस्टेंस हम आपको देंगे, ड्यूटी फ्री एक्सेस दिया जाएगा इंडियन मार्केट का। और इस तरह से पूरा इंडिया ने जो इन्वेस्टमेंट किया हुआ है इस कॉन्टेक्स्ट में, TALIBAN ने जो आपका कैप्चर किया है अफ़गानिस्तान को, इस कॉन्टेक्स्ट में हम इंडिया का जो इन्वेस्टमेंट है अफ़गानिस्तान में ओवर the years उसको एक बार देखेंगे किस तरह से इंडिया ने इन्वेस्ट किया है और किस तरह से TALIBAN का जो रूल है इस इन्वेस्टमेंट को थ्रीट एक तरह से पहुंचा सकता है। पूरे इशू को डिटेल में डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले this is brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। PDF of the sessions will be available here. एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, जो बच्चे 2021 की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए 45 डेज़ का क्रैश कोर्स है, इसके लिए आप जा सकते हैं। The fee of the course is 15,000। इस 15,000 पे आप कोड अप्लाई कर सकते हैं RBLIVE, और इस पे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। देखिए इंडिया के जो प्रोजेक्ट यहाँ पे चल रहे हैं, अगर हम इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर की बात करें तो उन्होंने रिसेंटली यहाँ पे मेंशन किया और कहा कि इंडिया के जो प्रोजेक्ट हैं अफगानिस्तान के हर पार्ट के अंदर है, ऐसा कोई पार्ट नहीं है जो जहाँ पे इंडिया ने यहाँ पे डेवलपमेंट असिस्टेंस नहीं दिया है। Around 400 plus projects okay India ने यहाँ पे अंडरटेक किए हैं। इसमें सबसे पॉपुलर जो है that is this Salma dam. Salma dam जो है 42 मेगावाट का ये डैम है जो कि हिरात प्रोविंस में बनाया गया है। इसे 2016 में इनॉग्रेट किया गया था। अफ़गान इंडिया फ्रेंडशिप आपका जो डैम है इसके नाम से भी इसे जाना जाता है, सलमा डैम 2016। तो इससे ये जो काफ़ी प्रॉब्लम्स इस डैम को बनाने में आई, लेकिन फाइनली इंडिया ने इस डैम को इस तरह से फाइनलाइज़ किया और अफ़गानिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल ये रहा है। फ्रेश ड्रिंकिंग वाटर हो, इलेक्ट्रिसिटी की नीड्स हो, इरिगेशन की नीड्स हो। एंड TALIBAN ने जिस तरह से पूरे एरिया को कैप्चर कर लिया है और यहाँ पे जो न्यूज़ हैं वो ये हैं कि Taliban have mounted attacks in the nearby places, killing several security personnel and all. तो uh, यहाँ पे अब uh, इंडिया का रोल किस तरह से रहेगा या जो भी है इस पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं। सलमा डैम के अलावा अगर हम बात करें तो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है that is Zaranj Delaram highway. Zaranj जो है ये ईरान की बॉर्डर पे स्थित है, as you can see in this map, ये आपका ईरान है और ये जरांज बिल्कुल बॉर्डर पे स्थित आपकी जगह है। जरांज और देलाराम का ये जो रेड कलर में आपको स्ट्रिप दिख रहा है that is Zaranj Delaram highway. ये एक तरह का 218 किलोमीटर का ये हाईवे है। इंडिया ने इसको बिल्ड किया। इंडिया की तरफ से जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है जो आर्मीज़ के लिए या जो बॉर्डर एरियाज़ है वहाँ पे रोड्स बनाता है, तो उसने ये आपका पूरा हाईवे बनाया था। और ये हाईवे क्या कर रहा है, ये जो आपको रिंग आपका रोड दिख रहा है इस तरह से, You have this Herat province और ये मज़ार शरीफ इंक्लूडिंग काबुल और ये बड़े बड़े जितने भी कांधार है, काबुल है, इन सबको ये कनेक्ट कर रहा है। तो इंडिया को क्या है, यहाँ पे डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिल जा रही है क्योंकि चाबहार पोर्ट जो है यहाँ तक इंडिया जा सकता है। ओके, सी रूट से इंडिया चाबहार पोर्ट तक जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान जो है ये इंडिया को डायरेक्ट एक्सेस नहीं दे रहा है, यहाँ से कोई एक्सेस इंडिया का नहीं है। तो अगर इंडिया को कोई भी ट्रेड करना हो, डेवलपमेंट असिस्टेंस देना हो अफगानिस्तान को, तो इंडिया को पाकिस्तान को बाईपास करना होगा और वहाँ पे चाबहार पोर्ट का रोल है। तो ये जरांज दिलाराम हाईवे इंडिया ने बनाया था, अराउंड 150 मिलियन डॉलर्स का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट था और ये मेजर जितने भी प्रोविंसेस हैं उनको कनेक्टिविटी दे रहा है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये थी कि अभी ये चाबहार पोर्ट से जो जरांज तक कनेक्टिविटी है, ये जो कनेक्टिविटी है ये प्रॉपर नहीं है। तो ये एक तरह से ऑब्स्टेकल रहा है इंडिया के लिए क्योंकि इंडिया का जो ईरान में इन्वेस्टमेंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हुआ because of US sanction. US ने जो सैंक्शन लगा रखे हैं उसकी वजह से चाबहार पोर्ट में इंडिया का इन्वेस्टमेंट अफेक्ट हुआ है। और चाबहार पोर्ट से जरांज तक कनेक्टिविटी के लिए एक रेल लाइन आपकी जानी थी जहाँ पे इंडिया को इन्वेस्टमेंट करना था और फाइनली वो कॉन्ट्रैक्ट भी इंडिया के हाथ से चला गया था। ईरान अब खुद ही उसको डेवलप करने की बात कर रहा है। तो ये कनेक्टिविटी अगर बेहतर होती तो इंडिया के लिए बहुत अच्छी बात है। बट अभी TALIBAN यहाँ पे जो रूल कर चुका है तो क्या स्कोप यहाँ पे रह जाता है इंडिया के लिए? ओके, अगर ये कनेक्टिविटी डेवलप भी होती है तो TALIBAN और रूल्ड अफगानिस्तान में इंडिया के पास में क्या स्कोप है, इसके ऊपर बहुत सारे अप्रीहेंशन है। तो this is the second one. यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट और हम डेवलपमेंट की बात करें तो पार्लियामेंट की ये जो बिल्डिंग है ये इंडिया ने डेवलप किया और यहाँ पे 90 मिलियन का असिस्टेंस दिया गया है। एंड 2015 में इसको ओपन किया गया और एक बिल्डिंग में एक ब्लॉक है जिसको प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे रखा गया है। So basically that was a kind of tribute from India's part to democracy in the Afghanistan. Afghanistan की डेमोक्रेसी के लिए यहाँ पे था। तो अभी TALIBAN का रूल आने के बाद में डेमोक्रेसी का तो किस तरह से रहेगा क्या नहीं रहेगा, ये सारे अप्रीहेंशंस यहाँ पे हैं क्योंकि Taliban is basically using the violence, violence यहाँ पे यूज़ कर रहा है, जिस तरह से ग्रोसली ह्यूमन राइट का वायलेशन किया जा रहा है। ओके, और ये सब देखने वाली बात यहाँ पे भी रहेगी। अफ़गानिस्तान में पार्लियामेंट के इन्वेस्टमेंट, पार्लियामेंट में जो इन्वेस्टमेंट इंडिया ने किया, इसी के साथ एक आपका पावर इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत इन्वेस्टमेंट इंडिया ने किया है। इंडिया की तरफ से टेलीकम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया गया है। अपार्ट फ्रॉम दिस इंडिया ने स्टोर पैलेस है, ये जो पैलेस है इसका हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है क्योंकि नाइनटीन्थ सेंचुरी में इसको बनाया गया था, ये पैलेस यहाँ पे बना था नाइनटीन सेंचुरी में, और यहाँ पे आपका रावलपिंडी एग्रीमेंट साइन हुआ था जिसके साथ ही अफगानिस्तान एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना था, स्वतंत्र देश के रूप में सामने आया था। इसका रिस्टोरेशन यहाँ पे इंडिया ने किया था पूरा और ये फाइनलाइज हुआ।
इसी के साथ और दूसरे इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करें तो इंडिया ने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया है। एक चिल्ड्रन हॉस्पिटल हॉस्पिटल था जिसको इंडिया ने ही बनाया था, वार के अंदर वो पूरा टर्न आउट हो गया था, तो इंडिया ने उसे वापस से रिकन्स्ट्रक्ट किया है। इंडियन मेडिकल मिशंस आपके काफ़ी सारे चल रहे हैं, इंडिया ने काफ़ी सारी क्लिनिक्स बॉर्डर प्रोविंसेस में चला रखी हैं। इसी के साथ ट्रांसपोर्टेशन में भी इंडिया ने काफ़ी हेल्प की है, जिस तरह से बसेज हैं, मिनी बस हैं अर्बन ट्रांसपोर्टेशन के लिए, मिलिट्री व्हीकल्स हो गए, एम्बुलेंस हो गई, ये सब इंडिया ने यहाँ पे अफ़गानिस्तान को गिफ्ट किया है। इसी के साथ इंडिया की तरफ से एयरक्राफ्ट जो हैं ये दिया गया है, अफ़गान नेशनल कैरियर के लिए दिए गए हैं। तो these are some of the assistances here. Other projects की यहाँ पे बात करें तो आ, इंडिया की तरफ से कंट्रीब्यूशन किया जा रहा है एजुकेशन के पर्सपेक्टिव में, स्कूल्स के अंदर सोलर पैनल्स को बिल्ड करने में हेल्प की जा रही है, और जो टॉयलेट्स हैं, सुलभ टॉयलेट हैं, from sanitation point of view India यहाँ पे असिस्टेंस दे रहा है। तो इंडिया का असिस्टेंस हम देख रहे हैं हर जगह पे है, इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके आपका जो एजुकेशन है, हेल्थ है, कैपेसिटी बिल्डिंग इंडिया यहाँ पे करना चाह रहा है, वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स यहाँ पे इंडिया ने खोले हुए हैं, स्कॉलरशिप्स यहाँ पे दी जा रही हैं, mentoring program in the civil services, training for the doctors and all. तो जितने भी इंडिया ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है दैट uh, ये पूरा का पूरा आपका अंडर uh, थ्रीट है because of the Taliban. Taliban ने जिस तरह से चीज़ों को कैप्चर किया है, इंडिया का रोल यहाँ पे uh, किस तरह से रहेगा, ये जो इंडिया ने इन्वेस्टमेंट किया है ये पूरा इंडेंजर आपका हो गया है। और इवन इंडिया की diplomatic presence in the Afghanistan ये भी आपका डाउटफुल है। Fine, so this is definitely not a good situation, क्योंकि अब अफ़गानिस्तान के अंदर जो भी चीज़ें डिसाइड होगी वहाँ पे इंडिया का कोई इन्वॉल्वमेंट होता है नहीं होता है, uh, ये भी अगेन डाउटफुल है। ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स की अगर हम बात करें तो रिसेंटली uh, ये शतूत डैम है, ये आपका uh, जो है फाइनलाइज हुआ था रिसेंटली अगर हम बात करें, and that is again a kind of very important dam project, जैसे सलमा डैम प्रोजेक्ट था उसी के साथ। Announced also announced hundred community development project worth eighty million dollar. ये रिसेंटली इंडिया ने कुछ प्रोजेक्ट अनाउंस किए थे, ये शतूत डैम आपका फाइनलाइज हुआ था, कम्युनिटी डेवलपमेंट पे एट्टी मिलियन के प्रोजेक्ट साइन हुए थे। तो ये सब आपका अभी uh, जो चीज़ें हैं खतरे में पड़ चुकी हैं because of the Taliban advances. Taliban has almost captured the Afghanistan. और बायलेटरल ट्रेड की बात करें तो बायलेटरल ट्रेड ऑलरेडी आपका बहुत ज़्यादा एक कह सकते हैं, मतलब पाकिस्तान के एक्सेस नहीं दिए जाने की वजह से बायलेटरल ट्रेड वैसे ही माइनस्क्यूल है, बहुत कम है कहने का मतलब है। और ये अब TALIBAN के आने के बाद बिल्कुल निग्लिजिबल हो सकता है। अगर हम बायलेटरल ट्रेड की बात करें तो इंडिया का 2019-20 में द ट्रेड वाज 1.3 बिलियन, और यहाँ पे इंडिया का एक्सपोर्ट जो है वो ज़्यादा है। अगर हम एक्सपोर्ट की बात करें इंडिया की तरफ से, that was around 800 million dollar. और अफ़गानिस्तान जो इंडिया को एक्सपोर्ट कर रहा है।
That was around 500 million, fine. और जिस तरह से जो प्रोडक्ट्स आपके भेजे जा रहे हैं, तो अफ़गानिस्तान की तरफ से जो इंडिया में प्रोडक्ट्स भेजे जा रहे हैं, अफ़गानिस्तान का जो एक्सपोर्ट है इंडिया के अंदर अगर उसकी बात करें, so these are mainly dry fruits, fresh fruits, ये सब हैं। इंडिया का जो एक्सपोर्ट है अफ़गानिस्तान में, that basically consist of pharmaceuticals, medical equipment, cement, computers and all. तो uh, अभी इंडिया का 2017 के बाद में थोड़ा सा ये बायलैटरल ट्रेड इंक्रीज होने का uh, हमने देखा था because of air freight corridor. India ने दो एयर कॉरिडोर्स यहाँ पे डेवलप किए हैं, काबुल से दिल्ली एंड हेरात टू दिल्ली, ये दो एयर कॉरिडोर्स यहाँ पे डेवलप हुए थे। uh, इसकी वजह से थोड़ा सा ट्रेड को बूस्ट मिला था, but after this Taliban take over ये वापस से आपका इम्पेरिल हो गया है, फाइन। ये बायलैटरल ट्रेड आपका खतरे में है। तो कुल मिला के जितने भी इंडिया के इंटरेस्ट हैं मेजर, अगर हम बात करें, जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग यहाँ पे है, Delaram Zaranj highway is there, Salma dam is there and other projects, other development assistances that we have discussed. ये सारा जो है इंडिया ने इतना जो एफर्ट किया पिछले 20 सालों में, हमारी जो मेहनत है, हमारा जो इन्वेस्टमेंट है, इनके ऊपर क्वेश्चन लगना, क्वेश्चन मार्क स्टार्ट यहाँ पे हो जाता है because of Taliban rule, क्योंकि TALIBAN यहाँ पे इंडिया को कितना अलाउ करता है इन्वॉल्वमेंट को, that would again be very I mean kind of question, क्योंकि पाकिस्तान का यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होल्ड रहेगा, चाइना का यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होल्ड रहेगा and Turkey will also play the role. तो इंडिया शेयर ओके, इसमें से कोई भी ऐसा कंट्री नहीं है जिसके साथ इंडिया के मतलब कॉर्डियल रिलेशंस हैं, सभी के साथ हमारे कुछ इश्यूज चल रहे हैं। तो that would be a kind of okay fact that will influence future engagement with the Afghanistan. और अगर हम TALIBAN की बात करें, TALIBAN के जितने भी लीडरशिप हैं या बड़े रूलर्स हैं, they they have they are very I mean they are influenced by the Pakistan leadership. Pakistan की जेलों में वो रह के आए हैं, पाकिस्तान का उनके ऊपर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, तो वो भी एक फैक्टर रहेगा इंडिया को ये uh, किस तरह से मतलब यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट रखते हैं, नहीं रखते हैं। तो this is all regarding this article. ये आर्टिकल का पर्पस यहाँ पे था कि किस तरह से इंडिया ने जो इन्वेस्टमेंट अफ़गानिस्तान में किए हैं उनको एक बार देखना, और किस तरह से ये इन्वेस्टमेंट uh, जो आपके हैं ये थ्रीटन हो रहे हैं because of the Taliban's rule. ये टेलीग्राम ग्रुप है, इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। PDF of the session will be available here. इसके अलावा आपकी फ्री क्लासेस के लिए Unacademy की इस प्रोफाइल पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। एक आपका कंप्लीट कोर्स लॉन्च हो रहा है जिसमें इंडियन इकोनॉमी को हम कवर करेंगे within this one month period. 23 sessions आपके प्लान है, पूरी इकोनॉमी को कवर किया जाएगा, जो भी एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट्स हैं या जो भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं, रमेश सिंह है या एक्स वाई जेड जो भी बुक्स हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम यहाँ करेंगे। तो uh, पूरी इकोनॉमी आपकी यहाँ पे कवर हो रही है। Unacademy पे आप जुड़ सकते हैं। Unacademy सब्सक्रिप्शन की खास बात यह है, once you take the subscription you will be able to access all the courses of all the educator. सभी एजुकेटर के सभी कोर्सेज आप एक्सेस कर सकते हैं। अभी फ्रीडम ऑफर में आपको फ्लैट डिस्काउंट दिए जा रहे हैं। एक साल का जो सब्सक्रिप्शन है आपकी, इसकी फ़ीस है फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़। काफ़ी सारे बेनिफिट यहाँ पे एडेड हैं, जैसे आपको ऑप्शनल और जीएस की टेस्ट सीरीज फ्री दी जाएगी। काफ़ी सारे ऑप्शनल्स आपके नए स्टार्ट हो रहे हैं। दो साल या उससे ऊपर के सब्सक्रिप्शन आप ले रहे हैं, if you are not satisfied with the result you will get one year extra here. आपका सब्सक्रिप्शन बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के नेक्स्ट ईयर Mains तक वैलिड होगा। और इसके अलावा आपको लोन फैसिलिटी दी जा रही है, ट्वेंटी बुक्स जिनमें पूरा सिलेबस कवर है, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएंगी। कुल मिला के सब्सक्रिप्शन में आपको ये जो भी बेनिफिट है ये सारे बेनिफिट मिल रहे हैं और इनकी प्राइस है forty four thousand. While going for the subscription, make sure you are using the code RBLIVE to get personalized guidance as well. और ये आपके प्लान्स हैं, इन प्लान को आप चूज़ कर सकते हैं और इसके बाद आप कोड पुट कर सकते हैं। आइकॉनिक के कुछ एडेड बेनिफिट हैं या आइकॉनिक के आपके सब प्लान्स हैं, इसके लिए आप जा सकते हैं। केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं तो ये केवल ऑप्शनल के प्लान्स हैं। अट्ठारह अगस्त से आपके नए बैचेज स्टार्ट हैं, इनमें आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। तमिल स्टूडेंट्स के लिए एक्सक्लूसिव बैच स्टार्ट है, तो दिस इज़ ऑल। इसके अलावा आपका हर संडे कॉम्बैट होता है, स्कॉलरशिप टेस्ट में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, फ्री टेस्ट सीरीज का आप बेनिफिट ले सकते हैं। That's all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best, have a great day.